Search Engine Google में आपको वो सारी information मिल जाती है जो कुछ आप जानना चाहते हैं आप Google पर educational, news, latest update and other all subject के बारे में information पताप कर सकते हो बढ़ क्या आप जानते हैं कि आप Google में जो कुछ search करते हो Google उस सब को record कर लेता है जिससे future में आपको problem हो सकती है इस बात में कोई शक नहीं है कि आज Google में हर वो information मौजूद है जो हम search करना चाहते है इसलिए Google को internet guru भी कहा जाता है बट Google आपकी activities पर नजर रखता है जिनकी वज़ा से कुछ गलत searching करनी से आप मुसिबत में पढ़ सकते है तो चलिए देखते हैं Google में किन पात चीजों को आपको search नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा करनी से आप मुसिबत में पढ़ सकते हो location अगर आप Google में अपनी location से जुड़ी information search करते हो तो ये आपके लिए रिस्की हो सकता है Google या फिर कोई और hacker आपके address, name, age और other personal information चुरा सकते है Google कभी भी इसका प्रयोग कर सकता है यानि इससे सीधा आपकी privacy को खत्रा हो सकता है Email address Google पर आप जो कुछ search करते हो वो Google track कर लेता है इसलिए आप कभी भी Google में email address या Gmail ID का password टाइप न करे इससे आपका email account hack हो सकता है आपका password leak हो सकता है और आपकी email ID गलत भी use हो सकती है और ये भी हो सकता है कि आपको किसी बड़ी scheme में फसादिया जाए Criminal activities अगर आप Google में अपराधिक यानि के criminal चीजों से related topic सर्च करोगे तो इसका सीधा सा मतलब है कि आप बहुत बड़ी मुसीबत में फस सकते हो ये अपने आप में बड़ी मुसीबत मोल लेने जैसा है Criminal activities से संबंदित जानकारी सर्च करनी पर पुलिस आपको अरेस्ट भी कर सकती है For example, अमेरिका में एक कपल के ऐसा करनी पर पुलिस ने उनके घर की तलाशी ली थी So, अगर आप भी ऐसा करते हो तो इसे फॉरण बन कर दे Medical drugs जब आप Google में दवायों से जुड़ी drugs के बारे में सर्च करते हैं तो ये डेटा थर्ड पार्टी को ट्रांसफर कर दिया जाता है जिसे फोकस करके आपको उसी बिमारी से related advertisements दिखाये जाते है अब problem ये है कि यही medical information criminal sites को भी दी जाती है और आपको पता भी नहीं चलता है कि आप कब criminal sites से जुड़ चुके हो So, ये आपके लिए आने वाले दिन में एक नई मुसिबत बन सकती है Blackhead Removal Well, ये तो बिलकुल हटके है इस list में ये आपको definitely डराएगा या trouble नहीं देगा पर yes, आपका पूरा समय जरूर बरबाद कर देगा ये बहुत ही अजीब बात है कि Blackhead Removal ये चीज कई लोगों को ये दुश्य देखके संतुष्टी होती है और जब आप इसे Google पे सर्च करते है तो आप देखते ही चले जाते हो जिससे आपका बहुत सारा समय वेस्ट हो जाता है इस वीडियो में बताए गई सारी चीजे आपको Google में नहीं करनी चाहिए इनके अलावा भी आपको Google में हैकिंग के बारे में भी सर्चिंग नहीं करनी चाहिए Google में कभी भी how to hack topic search न करे वरना Google आपको hacker समझ सकता है और आपके खिलाफ legal action लिया जा सकता है So guys, next time Google use करते time इन सब चीजों का खयाल रखे अगर इस topic से related आपके पास भी कुछ suggestions है तो comments में जरूर mention करें Okay guys, तो आज के लिए बस इतना ही I hope आपको हमारा वीडियो पसंद आया अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो please इसको like, share और subscribe कीजिए Thank you